Hey guys, I have a question. आप लोगों को शी और ही का तो यूज़ करना आता ही है, लेकिन क्या आपको It का यूज़ करना आता है? अगर नहीं तो चलिए मैं बताती हूँ। It It का यूज़ किया जाता है नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, जैसे कि It is my bag. तो हमने बैग के लिए It का यूज़ किया है क्योंकि बैग एक नॉन लिविंग थिंग्स है। और वही हम It का यूज़ एनिमल्स के लिए भी करते हैं, जैसे कि डॉशियल एनिमल्स। तो डॉशियल एनिमल्स हो जाती है हमारी काउ। काउ के लिए हम It का यूज़ कर सकते हैं, It is a cow. Animals के अलावा It का यूज़ किया जाता है बेबीज के लिए, लेकिन उसमें हमको जेंडर से कोई मतलब नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम कहें कि बच्चा सो नहीं रहा है तो हम कहेंगे It is not sleeping, और ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। Thanks for watching.